गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी को सबसे पहले जय श्री श्याम। सो गाइज़, सुबह का टाइम है और बच्चे चले गए हैं स्कूल, तो अभी जो किचन को क्लीन करना है मुझे, वो अभी मैं सबसे पहले क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि कि सुबह जब लंच बनाते हैं ना तो किचन सबसे ज़्यादा जो है गंदा गंदा सा लगता है। और आज है मेरे और इनके दोनों के व्रत है, तो अभी साबूदाना गला दूंगी, क्योंकि साबूदाने की खिचड़ी ही सबसे बेस्ट ऑप्शन लगती है खाने के हिसाब से। क्योंकि कि क्या है, खिचड़ी जब भी हम बनाते हैं ना तो उससे अच्छा खासा पेट भर जाता है, भूख नहीं लगती है व्रत वाले दिन। और मेरे साथ तो भाई हमेशा यही रहता है कि मुझे तो कुछ ना कुछ चाहिए खाने के लिए, अगर हम व्रत भी कर रही हूँ तो। और आज करूँगी ज़रूरी काम, क्योंकि बहुत दिनों से पेंडिंग पड़ा हुआ था ये काम। देखिए मेरा फ्रिज और इसकी हालत, इतने दिनों से ना सोच ही सोचती रह जाती हूँ कि इसको साफ़ करूँगी, पर आ, होता नहीं है ऐसा। और देखिए फ्रिज के ऊपर कितना सारा सामान है, चार्जर, ईयरफोन, पर्स रखे हुए हैं दो दो, फ़ोन भी पड़ा पड़ा हुआ है। और देखिए फ्रिज में कितना सारा सामान भरा हुआ है। और ये देखिए भाई बाबा अमरनाथ के दर्शन ना आप हमारे घर पर ही कर लीजिए। फ्रीजर में देखिए आप कितनी ख़तरनाक तरीके से जो है बर्फ़ जमी हुई है। और ये देखिए बर बड़ी बड़ी सिल्लियाँ जैसी होती है ना, उसी तरह से बर्फ़ फ्रीज़र के अंदर जमी हुई है बहुत ही ख़तरनाक तरीके से। तो अभी जो ये मेरा फ्रिज है बहुत ज़्यादा गंदा है, तो इसको चलिए अभी साफ़ करने के लिए लग जाते हैं। तो सबसे पहले इसका जो प्लग है इसको मैं हटाऊंगी और जितना भी सारा सामान है उसको मैं कर लूँगी खाली। और फ्रिज के ऊपर ना ना चाहते हुए भी इतनी सारी चीज़ें आ जाती हैं। मैं हमेशा सोचती हूँ कि इसको खाली रखूँगी, पर फिर भी ना जाने कहाँ से वापस से ये भरी जाता है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, कुछ भी होती है ना तो हम सोचते हैं लो फ्रिज के ऊपर रख, रख देते हैं तो क्या ढूंढने में आसानी रहेगी, हमें उधर इधर उधर ढूंढना नहीं पड़ेगा। फ्रिज के ऊपर चीज़ें होती हैं तो हमें आसानी से मिल जाती है, इसलिए भी हम क्या होता है कि फ्रिज के ऊपर चीज़ें रख देते हैं। तो अभी तो फ़िलहाल मैं इसके ऊपर से चीज़ें हटा ही दूँगी, कोशिश करके साफ़ कर रही हूँ तो। और ना इस चक्कर में मैं काफ़ी ज़्यादा लेट भी हो जाऊँगी काम में, क्योंकि कि कुछ भी एक्स्ट्रा काम अगर हम करते हैं तो उसमें तो लेट होते ही होते हैं। और यहाँ पर ये नीचे वाली सब्जी की बास्केट भी मैंने निकाल ली है। और देखिए मैं दिखाती हूँ मेरा फ्रिज किस तरह से गंदा हो रहा है। और ये एक बार ना यहाँ पर सब्जी फैल गई थी, तो इतने दिनों से इस सब्जी की सब्जी को साफ़ ही नहीं कर, नहीं कर पाई मैं, क्योंकि कि वो कांच के नीचे चली गई है, तो इतनी आसानी से निकलेगी नहीं। तो इसको मैं पूरा ही निकाल करके अब जो है अच्छे से साफ़ करूँगी, पूरी ये प्लेट्स वगैरह भी निकाल लूँगी। और फ्रिज को मुझे खिसकाना होगा आगे की तरफ, क्योंकि कि थोड़ा पीछे की साइड में है फ्रिज और पूरा गेट नहीं खुलेगा, क्योंकि मुझे ट्रे निकालनी है। और ट्रे निकालने के लिए फ्रिज का जो गेट है उसको पूरा खुलना बहुत ज़रूरी है।
तो ट्रे निकाल ली थी, उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने ये फॉर्मूला बना रही हूँ एक तरीके से, गुनगुना पानी है, इसमें डाला है मैंने बेकिंग सोडा और ये डिटर्जेंट पाउडर। तो इससे ही मैं आज अपनी फ्रिज की जो है सफाई करूँगी। तो ये एक तरीके से मैंने फॉर्मूला सा बना लिया है। इससे अगर आप साफ़ करेंगे ना अपना फ्रिज तो ये जितने भी सारे पीले धब्बे हैं मेरे फ्रिज के अंदर वो सब जो है बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। अगर आपको भी इस तरह से सफाई करनी है तो आप भी इस चीज़ का ध्यान रखें, मतलब इस फॉर्मूले को बना करके एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने फ्रिज को ज़रूर साफ़ करें, तो आपका फ्रिज भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएगा। तो अभी जो सॉफ्ट वाला जूना होता है बर्तन साफ़ करने वाला, उसी से मैं रगड़ दूंगी चारों तरफ अच्छे से, क्योंकि क्या है ना कुछ दाग जो होते हैं ना वो ज़िद्दी होते हैं, वो इतनी आसानी से हटते नहीं, कपड़े से आसानी से नहीं हटते हैं वो। तो अगर हम सॉफ्ट वाला जूना ले लेंगे तो उससे अच्छे से जो है साफ़ हो जाएंगे। तो साइड में भी मैं अच्छे से साफ़ कर दूँगी। तो यहाँ पर जूने से साफ़ करने के बाद मैं अच्छे से सादा कपड़े से जो है सादा साफ़ पानी से ही पूरे फ्रिज को अच्छे से जो है क्लीन कर लूँगी। और डीफ्रोस्ट तो खैर ये धीरे धीरे ही होगा, इसकी जो बर्फ़ है ये धीरे धीरे ही पिघलेगी। तो अभी तो ये ऊपर वाला तो ढंग से क्लीन होगा नहीं। और अब बाहर से भी मैं अच्छे से कपड़े से पूरे फ्रिज को दो से तीन बार कपड़े मतलब पानी को बदल बदल के अच्छे से पूरे फ्रिज को साफ़ कर दूंगी।
अच्छा, कुछ काम ऐसे होते हैं ना जिनको हम सोचते रहते हैं करेंगे करेंगे पर वो कर नहीं पाते हैं, पर उनके लिए भी हमें टाइम निकालना ही पड़ता है क्योंकि ये काम भी ज़रूरी है। अगर फ्रिज को हम साफ़ नहीं करेंगे तो ये हद से ज़्यादा गंदा हो जाएगा और फिर आ, बहुत ही ज़्यादा मतलब परेशानी होगी इसको साफ़ करने में। तो इससे अच्छा है कि इसे टाइम पर ही हम साफ़ कर लें। अभी ये फ्रिज की जो बास्केट है सब्जियों वाली, इसको मैं क्लीन कर लूँगी। और ये जो कांच वाली लगी हुई होती हैं जालियाँ फ्रिज के अंदर, इसको भी मैं अच्छे से धो करके धूप में रख दूँगी कुछ देर, ताकि कि ये बास्केट और ये जालियाँ अच्छे से सूख जाएं। उसके बाद जो है मैं इन इनको वापस से फ्रिज में लगा दूंगी। और यहाँ पर इस बास्केट के अंदर कुछ टमाटर हैं, तो मैं सोच रही हूँ इसमें ये जो एप्पल है, और एप्पल का साइज़ देखिए आप कितना ज़्यादा बड़ा आने लग गया है अभी। काफ़ी बड़े बड़े एप्पल हैं ये, आ, एक किलो में सिर्फ पाँच ही एप्पल चढ़ते हैं अभी। और कुछ टमाटर हैं जो भी मैंने इसी बास्केट के अंदर रख दिए हैं। और यहाँ पर ये अदरक है, ये भी पॉलीथीन में ऐसे ही रखा हुआ है, तो इसको भी मैं ये अपनी छोटी सी जो मेरा डब्बा है ये रेड कलर का, इसमें मैं जो है भर करके रख दूँगी। तो इस तरह से अगर ऑर्गेनाइज़ कर देंगे हम अपने फ्रिज को अच्छे से, तो हमारा फ्रिज क्या अच्छा लगेगा, फैला फैला नहीं लगेगा।
तो अभी फाइनली आपको दिखा देती हूँ। बर्फ़ तो क्या है धीरे धीरे से अब डीफ्रोज़ होने लग गया है तो पिघल ही रही है। तो इसको पिघलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसके बाद नीचे मैंने सब बास्केट वगैरह, सब्जी की बास्केट वगैरह अच्छे से सेट कर दिए। पूरे फ्रिज को मैंने अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर कर दिया है और यहाँ पर बॉटल्स वगैरह रख दिए हैं भर कर के। इधर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स है जो ख़राब हो जाते हैं बाहर रखते हैं तो इसलिए मैंने फ्रिज में ही रख रखे हैं। तो यहाँ पर जो है मेरा फ्रिज के ऊपर भी जो है मैंने सफाई कर दी है तो फ्रिज मेरा अच्छे से क्लीन हो गया है। तो अभी देखिए काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो फ्रिज साफ़ करने के बाद में थोड़ा सा कचरा जो है फैल ही जाता है, पानी भी फैलता ही है क्योंकि हम साफ़ करते हैं तो। तो इसके नीचे ही मैं अपने प्याज वाली टोकरी की जो बास्केट है ना प्याज की, उसको मैं इसके नीचे ही रख देती हूँ और जितना भी सारा कचरा गंदगी है इसको मैं अभी झाड़ पोछ करके समेट करके सारा कचरा जो है डस्टबिन में डाल दूँगी।
तो अभी जाऊँगी पोछा लगाने के लिए तो बाथरूम में मैंने नल ऑन कर रखा था तो सबसे पहले उस नल को जो है मैं बंद कर दूँगी और लगा लूँगी पोछा। अच्छा क्या होता है ना, मुझे टाइम पे सारे काम करना पसंद है, अगर जिस दिन भी मैं थोड़ा सा लेट हो जाती हूँ ना तो उस दिन मुझे ना अच्छा नहीं लगता है, मुझे ऐसा लगता है जल्दी से सारा काम मेरा फ्री हो जाए तो अच्छा रहेगा। तो पोछा लगा लूँगी और उसके बाद फटाफट से जाऊँगी नहाने के लिए, क्योंकि मैं अभी तक भी जो है नहाई नहीं हूँ। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं जल्दी से पूरा काम फ्री कर लूँ और फटाफट से जो है नहाने के लिए चली जाऊँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया है अभी।
तो गाइस साबूदाना गला रखा है, आलू काट रही हूँ। आज है व्रत और आज मैं लेट हो गई क्योंकि फ्रिज साफ करा। तो भाई अभी फटाफट से खिचड़ी बना लेती हूँ, पेट में जो है चूहे कूद रहे हैं हमारे तेज वाले।
तो यहाँ पर ले ली है कढ़ाई, इसमें तेल को मैंने अच्छे से कर लिया है गर्म, इसमें डाल दिए हैं मूंगफली के दाने, क्योंकि कि मैं फ्राई करके ही आज मूंगफली के दाने डाल दूंगी खिचड़ी के अंदर। और मूंगफली का तेल ही मैं ज़्यादातर व्रत में यूज़ करती हूँ, ये मैंने आपको बता ही रखा है। तो यहाँ पर कुछ देर इनको पकने दूँगी, मतलब तो जिससे ये थोड़े से फ्राई हो जाएंगे ना, उसके बाद मैं मूंगफली दाने निकाल लूँगी और इसी तेल के अंदर जो है मैं खिचड़ी जो है बनने के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या जीरा डालने के बाद उसमें मिर्ची और आलू डाल करके पकने दिया, उसके बाद डाल दिया है साबूदाना और इसमें नमक और लाल मिर्च का पाउडर। ये लाल मिर्च घर पर ही पिसी हुई है इसलिए मैं डाल देती हूँ, नहीं तो बाहर वाली लाल मिर्च का यूज़ मैं खिचड़ी बनाते समय यूज़ नहीं करती हूँ व्रत वाले दिन, या तो फिर काली मिर्च डाल देते हैं। तो देखिए खिचड़ी जो है बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है साबूदाने वाली। तो ना व्रत के दिन इस तरह से साबूदाने की खिचड़ी मिल जाए तो और क्या चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मेरी खिचड़ी जो है बिल्कुल बन करके तैयार है। इसके साथ में ले ली है ये बढ़िया सी छाछ, क्योंकि
खिचड़ी साथ में छाछ हो जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये है ठंडी ठंडी छाछ। तो सबसे पहले मैंने भगवान जी के भोग लगाया है, उसके बाद मैं खुद बैठ गई हूँ यहाँ पर फलाहार करने के लिए।
तो फ़िलहाल खा लेती हूँ।
खिचड़ी और इसी के साथ अपने इस वाले वीडियो का करती हूँ एंड। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना। जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अब मैं मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में आपसे, तब तक के लिए bye bye and take care, bye bye.